नमस्कार दोस्तों, मैं Pradeep Kumar total website dot com में आप सबका स्वागत करता हूं। दोस्तों हम देख रहे हैं Angular की सीरीज। जो प्रीवियस वीडियो में आपने देखा था कि हमने ये कॉन्टैक्ट फॉर्म बनाया था जो कि टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म था, जो कि Angular के अंदर हम पढ़ रहे हैं फॉर्म्स के बारे में, जिसमें से फर्स्ट पार्ट मैंने बताया था टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म कैसे क्रिएट करते हैं और ये हमने फॉर्म क्रिएट किया था। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि वैलिडेशन कैसे लगाते हैं फील्ड के ऊपर। जो भी हम नाम देख रहे हैं यहाँ पे नाम एंट्री कर रहे हैं तो वैलिडेशन लगाएंगे ताकि अगर ही इसमें डाटा हमने इस पर क्लिक किया बट हमने कोई एंट्री नहीं किया तो बॉक्स का कलर चेंज हो जाए, रेड हो जाए, और अगर हमने टाइप कर लिया तो ग्रीन हो जाए। समथिंग इस तरीके का हम वैलिडेशन लगाएंगे कि डाटा हमारा ब्लैंक नहीं होना चाहिए, ताकि सामने वाले फ्रंट यूजर्स को पता चले कि कौन सा रिक्वायर्ड डाटा फील्ड है कौन सा नहीं है। और ये कैसे करेंगे ये भी इस वीडियो में एक एक पॉइंट्स को समझेंगे अच्छे से। तो चलिए स्टार्ट करता हूँ। स्टार्ट करने से पहले बता दूँ कि अगर आपने प्रीवियस वीडियो नहीं देखा है टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म्स कैसे क्रिएट करते हैं, तो आप डिस्क्रिप्शन में आपको वीडियो का लिंक मिल जाएगा, या फिर आप क्या कर सकते हैं चैनल पे जाइए, चैनल पे जाके इस वीडियो को आप देख सकते हैं। ये आपको वीडियो सेक्शन में या प्लेलिस्ट में जाएंगे जब आप, तो प्लेलिस्ट में आपको Angular का प्लेलिस्ट मिल जाएगा, इसमें आपको ये वीडियो मिल जाएंगे। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो काइंडली सब्सक्राइब कर लें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन पे क्लिक करना ना भूलें लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। अगर आप हमारे आर्टिकल्स को रीड आउट करना चाहते हैं तो सारे आर्टिकल्स के आपको ट्यूटोरियल Website डॉट कॉम पे आपको सारे आर्टिकल्स मिल जाएंगे जितने भी हैं। कोर्सेज आपको हमारे courses dot tutorial website dot com पे मिल जाएंगे। यहाँ पे सारे कोर्सेज लिस्टेड हैं जितने भी हमारे पास कोर्सेज अभी तक अवेलेबल हैं, फ्री ऑफ कॉस्ट। ठीक है, तो अब इनको क्लोज करते हैं। अब बात करते हैं कि जब हमने टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म बना लिया है तो अब इसमें वैलिडेशन कैसे यूज करेंगे। अभी आप देखेंगे अगर मैं इंस्पेक्ट एलिमेंट करके दिखाऊं आपको, और इसको अगर हम साइड में करते हैं और कंसोल में जाते हैं तो यहाँ पे कोई एरर नहीं है। और जब भी हम यहाँ पे कोई डाटा सबमिट करते हैं तो हमें यहाँ पे डाटा दिखता है। ठीक है, वो हमने कैसे किया था वो आपको प्रीवियस वीडियो में मिल जाएगा। अगर हम यहाँ पे सबमिट करते हैं ब्लैंक तो भी यहाँ पे ब्लैंक डाटा जा रहा है, जो कि नहीं होना चाहिए। अगर हमारे पास डाटा ब्लैंक है और हम चाहते हैं कि नहीं ब्लैंक ना सबमिट हो, तो उस केस में हमें वैलिडेट करना होगा, वैलिडेशन लगाना होता है। एक चीज़ और प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था, अगर आपने ध्यान दिया होगा तो जो टी एस फाइल था component dot T S file, इसको मैं बंद करता हूँ, कुछ फाइल्स को यहाँ से, इसको भी क्लोज, इसे बंद करते हैं। App dot component dot T S file में मैंने यहाँ पे आपको बताया था कि वैल्यू जो गेट करते हैं यहाँ पे, यानी कि जो एच टी एम एल से हम वैल्यू पास कर रहे थे यहाँ से फॉर्म सबमिट करने पे, ठीक है, जो भी यहाँ पे बाइंड हो रहा था इस वेरिएबल के अंदर उसको हमने पास किया था, और उस वैल्यू को यहाँ पे हम इस तरीके से निकाल रहे थे बाहर। मतलब आप देख रहे थे जो हम इस वैल्यू को प्रिंट करा रहे थे तो काफ़ी सारे कंट्रोलर्स भी दिख रहे थे उसके अंदर डाटा, मतलब कंट्रोलर्स के अंदर डाटा के अंदर डाटा हमें मिल रहा था, तो हमने इस तरीके से निकाला था। ये आपको क्लियर हो गया। अगर आप इससे बचना चाहते हैं, थोड़ा और ऑप्टिमाइज चाहते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि सिंपली यहाँ कॉन्टैक्ट फॉर्म्स जो यहाँ पे लिख रहे हैं, यहाँ के साथ आप डॉट वैल्यूज लगा दीजिए।
ठीक है, डॉट वैल्यू, और सेव कीजिए। फिर उस केस में आपको इतना कुछ लिखने की ज़रूरत नहीं है। इनको मैं अभी एक सेकंड के लिए कमेंट करता हूँ, इनको मैं आपको दिखाता हूँ क्या चेंजेज हुए हैं, सो that आपको क्लियर हो जाए, ठीक है। और नॉर्मल इसको भी अभी कमेंट करता हूँ। अब सिंपल ऊपर में जाते हैं और इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ फॉन्ट को। हम्म, अब यहाँ पे, यहाँ पे आए और हमने लिखा console dot log dot log, ठीक है। अब कंसोल डॉट लॉग किसको हम वैल्यू को कंसोल करा के देखते हैं, ठीक है। सेव करते हैं, इस, इस पेज को सेव कर लिया। अब एक चीज़ आप ध्यान दीजिएगा, पहले जब हम कर रहे थे, जब हमने यह वैल्यू यहाँ पे साथ में पास नहीं किया था कॉन्टैक्ट फॉर्म के साथ, कॉन्टैक्ट फॉर्म डॉट वैल्यूज नहीं किया था, तो काफ़ी सारे कंट्रोलर्स और इन्फॉर्मेशन आ रही थी जो कि हमारे काम के नहीं थे, ठीक है। लेकिन अब केस में हमने क्या किया, यहाँ पे फॉर्म के जो वेरिएबल हमने यहाँ पे जहाँ पे इस वेरिएबल में स्टोर हो रहा है जितने भी फॉर्म के डाटा हैं उसको हमने पास किया है जो फंक्शन के अंदर, उसके साथ वैल्यू हमने लगा दिया। तो अब देखिएगा क्या क्या इन्फॉर्मेशन आ रहा है। रिफ्रेश करते हैं पेज को एक बार, फिर यहाँ से एंट्री करते हैं, सबमिट करेंगे तो अब आपको सिर्फ ऑब्जेक्ट मिल रहा है जो ऑब्जेक्ट की रिक्वायरमेंट है, मतलब जो जो फील्ड के डाटा है। अब आपको जो एक्स्ट्रा इस जो मिल रही थी चीज़ें वो नहीं मिल रही हैं। एक्स्ट्रा क्या मिल रही थी एक बार मैं फिर से दिखा देता हूँ, तो आपको, आपको, आपको कन्फ्यूजन जो है या कन्फ्यूजन जो अभी हो रहा है या समझ में नहीं आ रहा होगा वो क्लियर हो जाएगा। अगर हमने वैल्यू हटा दी, फिर सेव करते हैं और रिफ्रेश करते हैं पेज को, अपने आप हो गया। अब मैं वैल्यू सबमिट करता हूँ तो इतने सारे इस तरीके के डाटा हमें इस तरीके से हमें डाटा मिल रहा था जो कि फॉर्म्स के अंदर, फॉर्म्स के अंदर के साथ वैल्यूज़ थी, इसके अंदर वैल्यू मिल रहा था। जब हमने डायरेक्ट फॉर्म डॉट वैल्यू को अलग कर दिया था, यहाँ पे देख लो फॉर्म्स के अंदर ये वैल्यू एक यहाँ पे हमारे पास ऑब्जेक्ट है, तो हमने इसको क्या किया था, डायरेक्टली हमने यहीं पे, वहाँ पे ना करने के बजाय यहीं पे हमने जब वैल्यू कर दिया वी ए एल यू ई, तो अब क्या हुआ है उस केस में कि जितने भी डाटा एक्स्ट्रा जो हमारे पास यहाँ पे आपको दिख रहे थे ना, और भी सारे इन्फॉर्मेशन, वो हमारा यहाँ रिमूव हो जाएगा। इस केस में हमें सिर्फ वैल्यू वाली जो डाटा है वो यहाँ पे मिलेगी। तो ये हमारा शॉर्ट हो गया। अब जब ये डाटा मिल गया तो इस वैल्यू को गेट करना आपके लिए और भी ईजी हो गया, जैसे कि अभी हम कर रहे थे इसमें कि पहले डाटा कर रहे थे, डाटा से कंट्रोल से निकाल रहे थे, फिर उसके बाद अब हम ऐसा हमें करने की ज़रूरत नहीं है। सिंपली अब क्या कर सकते हैं, वैल्यूज वैल्यू के साथ हमें सपोज नेम है तो हमें अब यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे val val dot your name, simple इतना करना है। अब आपको कुछ नहीं करना है, वैल्यू डॉट योर नेम। उसी तरीके से अगर हम ईमेल है तो वेल डॉट ईमेल, ये वैल्यू जब लिखने की ज़रूरत नहीं है। और यहाँ पे जाते हैं B L dot mobile. अब यहाँ पे वैल्यूज हटाते हैं और इस कंसोल को मैं यहाँ से कमेंट करता हूँ और इस कंसोल को अब एक्टिव करता हूँ, नीचे वाले को सेव करते हैं। ठीक है, अब वापस चलते हैं पेज पे, रिफ्रेश करते हैं और सबमिट करते हैं फॉर्म के डाटा को। तो अब देखिए डाटा आपको मिल रहा है, क्योंकि एक्स्ट्रा जो चीज़ें आ रही थी वो आपका रिमूव हो गया अब वहाँ से कंसोल से। क्लियर। अब इसमें बात करते हैं वैलिडेशन का। इतना तो हमने उसे देख ही लिया था पहले भी। आप वैलिडेशन की बात अब यहाँ पे आ रही है, जब आप देखोगे वैलिडेशन तो मैंने कुछ पॉइंट्स यहाँ पे निकाले हुए वैलिडेशन का, वो मैं आपको दिखाता हूँ। वैलिडेशन क्या होता है, जब हम टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म में वैलिडेशन लगाते हैं तो क्या-क्या चीज़ें हमें ध्यान रखना होता है, किसके बिहाफ पे वैलिडेट कर सकते हैं, वो चीज़ें यहाँ पे देखते हैं। यहाँ पे आपको दिख रहा होगा find the below classes where we can use validation based on state change, यानी कि जो भी हमारा फील्ड होता है उस पर एक state होता है। state क्या होता है, आप यहाँ देख रहे हो ng-touch जो कि कंट्रोल करता है क्या, विजिट state को, ng-untouched जो कंट्रोल करता है विजिट is not control, ठीक है, कंट्रोल नॉट विजिट state. पहला क्या है, टच्ड में कंट्रोल करता है विजिट state को, अनटच में कंट्रोल नहीं करता है। ng-dirty आपको दिख रहा है जो कि control value has been change, यानी कि जब हम इनपुट फील्ड में कुछ लिख देते हैं तो उसका state ऑटोमेटिक चेंज हो जाता है डर्टी में, ng-dirty में। फिर ng-pristine, इसमें भी आपको देख रहे हो कि वैल्यू चेंज नहीं होता है, तो ये चीज़ें इस कंट्रोल के थ्रू होता है। हम कुछ गेट करना है कि अगर वैल्यू चेंज नहीं हुआ तो उस केस में ये चीज़ के बिहाफ पे हम गेट कर सकते हैं। वैलिड के हिसाब से कंट्रोल वैल्यूज आर वैलिड, यानी कि जो हमें देखना होता है कि अगर हमने लिखा कि रिक्वायर्ड होना चाहिए, मतलब डाटा होगा तो ये वैलिड होगा, डाटा अगर एंट्री नहीं हुई है तो इनवैलिड होगा। तो उस केस में आप यहाँ पे देख सकते हो। तो इनको भी अब स्टेप बाय देखते हैं ये है क्या। अब आप चलते हो यहाँ पे, रिफ्रेश करते हैं हम इस पेज को और अब एक फील्ड को देखते हैं। इस फील्ड की बात करता हूँ मैं, इंस्पेक्ट एलिमेंट। अब यहाँ पे आइए और इसको मैं बड़ा करता हूँ, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूँ अभी के लिए, और थोड़ा सा इस पार्ट को बड़ा करता हूँ क्योंकि समझने वाला पार्ट यहाँ है आपका। अब यहाँ पे आप देखिएगा, इसको मैं बड़ा कर दूँ एक मिनट पॉइंट, ठीक है। अब यहाँ पे देखिए ये इनपुट फील्ड है, ठीक है। इनपुट फील्ड में जो मैंने अभी आपको यहाँ पे दिखाया, ये चीज़ों का ध्यान दीजिएगा, N G dash touched, N D dash dirty, या ये, ये चीज़ें आपको अब यहाँ पे दिखने वाली है। ये देखिए इनपुट फील्ड, टेक्स्ट, नेम हो गया, प्लेस होल्डर हो गया, एन जी मॉडल हो गया, क्लास हो गया। अब इस क्लास में देखिए फॉर्म डैश कंट्रोल, ये तो हमने एच टी एम एल में दिया हुआ है, आपको एच टी एम एल में दिखाऊं तो क्लास में हमने फॉर्म डैश कंट्रोल दिया है और एक्स्ट्रा कोई क्लास नहीं है। लेकिन जब आप यहाँ पे जाते हैं तो यहाँ पे और क्लास मिलता है जो कि N G dash pristine, N G डैश आपको वैलिड मिलता है, एन जी डैश टच्ड मिलता है, ठीक है, जो कि यहाँ पे आपको मैंने बताया। तो अब आपको समझ में आ गया कि टच्ड का मतलब क्या होता है, Control क्या करता है विजिट state को, यानी कि हमने इस पर क्लिक किया तो ये टच वाला आ गया। अब जैसे किसी और फील्ड को लेते हैं, उसको बाद वाले के फील्ड ये है, इस पर हमने टच नहीं किया है, ठीक है। तो अब इसका देखो, इसका एन जी डैश untouched आ रहा है, इस पर हमने क्लिक कर दिया था इसलिए वो टच आ रहा है, यहाँ पे एन जी डैश टच्ड आ रहा है। लेकिन अभी सेकेंड वाले फील्ड पे हमने क्लिक नहीं किया तो क्या एन जी डैश untouched आ रहा है। अब जैसे इस पर क्लिक करेंगे तो देखिएगा यहाँ पे इसकी जो डाटा है ईमेल का, ये जो क्लास है वो चेंज होगा। कैसे, देखिए हम टच करते हैं इसको, जो हमारा मतलब ईमेल का फील्ड है उसको हमने टच किया, मतलब इस पर हम फील्ड पे गए तो अभी देखिए कुछ भी चेंजेस नहीं है अभी कोड में देखिए। लेकिन जब हम यहाँ से कर्सर हटाते हैं, मूव करते हैं, तो देखिएगा अनटच टच में कन्वर्ट हो जाएगा। ये देखिए चेंज हुआ, N G dash pristine, N G dash valid और एन जी डैश टच्ड हो गया। अभी तक अनटच था, अब टच हो गया क्योंकि हमने इस पर कर्सर लिया और हटा दिया, तो यहाँ पे क्लास चेंज हुआ। तो इस बिहाफ पे हम क्या कर सकते हैं, अपना वैलिडेशन लगा सकते हैं। अगर हमें कलर चेंज करना है इस कंडीशन में तो कलर चेंज हम करवा सकते हैं, ठीक है, वो अभी हम करके भी देखेंगे। दूसरा पॉइंट आप देखिए, यहाँ पे अभी एन जी डैश dirty कहीं नहीं दिख रहा होगा, इसके अंदर कहीं नहीं दिख रहा है, लेकिन अगर हम इस पर कुछ टाइप कर देते हैं तो आप देखिए चेंज हो गया, एन जी डैश dirty भी यहाँ पे आपको मिल गया। एन जी डैश dirty का मतलब कि इसमें कुछ ना कुछ डाटा अब इनपुट हो गया है, यानी कि एक तरीके से गंदा कब होता है कोई भी dirty का मतलब हमारा एक नॉर्मल वे में देखा जाए, हिंदी में बात करें तो गंदी, ठीक है, हम यही कहते हैं dirty हो गया मतलब गंदा हो गया। तो गंदा कब होता है, जब उस पर कुछ ना कुछ हो जाता है, किसी मतलब कल एक अगर हम कपड़े की बात करें तो उसमें कलर लग गया या फिर कुछ धब्बा लग गया तो वो गंदा हो गया, ठीक है। उसी तरीके से फील्ड पे कुछ हो गया, यानी कि कुछ हमने टाइप कर दिया, कुछ ना कुछ इस पर एक्टिविटी परफॉर्म कर दी, तो वो आपका dirty में कन्वर्ट हो जाता है, तो एन जी डैश dirty हो जाता है वो। तो ये हमारा dirty क्लास होता है। अब इसके बिहाफ पे अब सी एस एस की बात करते हैं, कैसे लगाते हैं। अब यहाँ पे हम आए और इसको मैं फिर से एक्सपेंड करता हूँ और style dot C S S file हमारे पास थी, style dot C S S file, इसको भी ओपन करते हैं अब यहाँ पे, ठीक है। अब हमने देखिए यहाँ पे नॉर्मल क्लास लगा रखा है, लेकिन अब हमें क्या करना है, इनपुट बॉक्स पे अब मैं चाहता क्या हूँ कि पहले तो फील्ड को रिक्वायर करता हूँ ताकि वैलिड इनवैलिड तभी पता चलेगा ना, फील्ड रिक्वायर्ड होगा। तो हम चलते हैं एच टी एम एल फॉर्म पे और एक फील्ड को हम रिक्वायर्ड करते हैं और ये पहला फील्ड जो है इसको रिक्वायर्ड करते हैं। क्लियर, सेव करते हैं, सेव हो गया। अब पेज पे चलते हैं, रिफ्रेश हो गया। तो अब देखिएगा पेज रिफ्रेश हो गया और यहाँ पे जाएंगे, एन जी अनटच है क्योंकि अभी हमने कुछ नहीं किया, उस पर कर्सर नहीं लगे हैं। एन जी डैश pristine है, ठीक है, एन जी डैश invalid है। इनवैलिड क्यों है? क्योंकि अब इस फील्ड को हमने रिक्वायर्ड कर लिया, इस फील्ड को रिक्वायर्ड नहीं किया, उसके नीचे मतलब ईमेल और मोबाइल को रिक्वायर्ड नहीं किया है, तो उस पर जाएंगे तो वो वैलिड दिखाएगा आपको, एन जी डैश वैलिड। लेकिन इसको रिक्वायर्ड कर दिया तो एन जी डैश invalid. अब ये वैलिड कब होगा? जब हम इसमें कुछ टाइप करेंगे। टाइप करेंगे तो dirty भी होगा और वैलिड यहाँ पे वैलिड भी कन्वर्ट हो जाएगा। जब हमने इसको किया, ठीक है, इसमें मैंने मान लो ए टाइप किया, टाइप करते ही देखिए यहाँ पे कन्वर्ट हो गया एन जी dirty और एन जी डैश वैलिड। अभी अनटच है क्योंकि हमने कर्सर यहाँ से हटाया नहीं, जैसे कर्सर भी हटा देंगे तो ये टच में कन्वर्ट हो जाएगा, समझ गए। तो इस तरीके से ये कन्वर्ट होता है। तब इस पर अगर हमें सी एस एस लगाना हो तो हम आराम से लगा सकते हैं, यानी कि अगर मैं इसको रिफ्रेश करता हूँ, ठीक है, और रिक्वायर्ड है तो उस केस में हमारा क्या हो, जब हम इस पर कर्सर ले जाएं यानी कि टच कर दिए और बाहर निकालें और ये इनवैलिड है उस केस में, तो ये इसका कलर क्या हो जाना चाहिए, रेड हो जाना चाहिए। चाहे हम बॉर्डर की बात करें, नीचे एक बॉर्डर आ जाए, नीचे वाला बॉर्डर रेड हो जाए, ठीक है। तो उसके लिए हम सी एस एस लगाते हैं। सी एस एस क्या है, इनपुट फील्ड पे हम क्लास चेक करेंगे। अब हमें इसका सी एस एस हम लिख रहे हैं ऐप डॉट कंपोनेंट, तो कंपोनेंट वाले में हमें ये मिलना चाहिए, app dot component dot C S S file होगी, ये रहा यहाँ पे। अब इस वाले फाइल्स के अंदर हमें सी एस एस लिखना है, इस चीज़ का भी ध्यान देना है हमें। तो input dot N G dash touched, ठीक है, dot N G dash invalid. अगर ये दोनों होते हैं इनपुट बॉक्स पे, बॉर्डर डैश बॉटम, इसका मान लो यहाँ पे हम देते हैं वन पिक्सल सॉलिड और कलर हम देते हैं रेड, ठीक है। सेव करते हैं, अब पेज पे चलते हैं, रिफ्रेश किया, अपने कर्सर इसमें मूव किया और बाहर निकल गए। तो अब देखिए इसका कलर नीचे आपका आ गया, बॉर्डर यहाँ पे देख लो नीचे वाला बॉर्डर आपका रेड हो गया। इसी तरीके से अगर हम इसका पूरा बॉर्डर, मतलब नीचे वाला ही नहीं, सिर्फ पूरा का पूरा, मतलब चारों तरफ से हम इसका बॉर्डर चाहते हैं, तो हम सिर्फ बॉर्डर लिखेंगे और सेव करेंगे, पेज पे जाएंगे, रिफ्रेश हो रहा है। अब हम इस पर हमने कर्सर किया, ठीक है, और अभी हम हटाए नहीं है तब तक यहाँ पे देखिए इनवैलिड तो है, बट यहाँ पे टच्ड वाला अभी नहीं है क्लास, क्योंकि untouched है इसीलिए अभी कुछ नहीं हो रहा है। जैसे ही हटा देते हैं यहाँ पे क्लास चेंज हुआ, इनवैलिड तो था ही, untouched से टच में कन्वर्ट हो गया, तो ये देखिए ये बॉर्डर आ गया, ठीक है। अब हम यहाँ पे ये क्लास है, अब दूसरा क्लास हम इसमें क्या करते हैं, सी एस एस लगाते हैं फिर से इनपुट, ठीक है, dot N G touched dash touch T O U C H E D, ठीक है, था यहाँ इनवैलिड है, लेकिन अब एन जी डॉट वैलिड के लिए लगाते हैं, ठीक है। इस केस में अब क्या हमें लगाना होगा, बॉर्डर चेंज करेंगे, बॉर्डर वन पिक्सल, ठीक है, सॉलिड, और यहाँ पे ग्रीन। यहाँ पे एक चीज़ एक्स्ट्रा लगे, इसको रखते हैं, सेव करते हैं। तो अब क्या होगा कि टच हो गया, इनवैलिड है मतलब कुछ एंट्री नहीं की तो रेड कलर होगा, और टच भी कर दिया और उस पर कुछ टाइप भी कर दिया तो उसका कलर चेंज हो जाना चाहिए ग्रीन में। क्लियर। फॉर्म पे गया, हमने कुछ टाइप नहीं किया, रेड हो गया। फिर हमसे गए और मान लो हमने पी ही टाइप कर दिया, अब ये देखिए इसका कलर चेंज हो गया, ग्रीन हो गया। तो ये हमारा बेसिक हमने सी एस एस अप्लाई किया और इससे पता क्या चलेगा सामने वाले फ्रंट यूजर को, फ्रंट एंड को पता चलेगा कि हाँ इसमें अगर आप रेड हो गया, आपने कुछ टाइप नहीं किया है, इस पर गए और टाइप नहीं किया तो रेड हो गया, मतलब आपको यहाँ पे कुछ ना कुछ टाइप करना है, ठीक है, बिना टाइप किए नहीं जा सकते। तो ये यहाँ पे इस तरीके से वैलिडेट हो गया। उसी तरीके से ईमेल की बात करें, अब ईमेल के लिए अगर हमें इसी तरह से रिक्वायर्ड करना है तो हम सिंपली यहाँ से जाएंगे, रिक्वायर्ड करेंगे, रिक्वायर्ड, ठीक है। मोबाइल के लिए भी करना है तो सिंपली इसी तरह रिक्वायर्ड, तो ये सारे फील्ड रिक्वायर्ड हो गए। अब हम किसी भी फील्ड पे जाएं, रिफ्रेश करें, किसी भी फील्ड पे जाएंगे, रिफ्रेश हो गया तो आपको रेड हो जाएगा। इस पे गए, हट गए, रेड हो गया। इस पे गए, हटाया कर्सर, रेड हो गया। इस पे गए, हटाया कर्सर, रेड हो गया। अब जिस पे टाइप करते जा रहे हैं देखिए ग्रीन हो गया। इस पे भी मैंने टाइप कर दिया, ग्रीन हो गया। इस पे भी कुछ टाइप कर दिया, ग्रीन हो गया, ठीक है। लेकिन अब यहाँ पे अभी मैसेज नहीं आ रहा है, मीन्स कि मान लीजिए यहाँ पे हमने टाइप मतलब हटा दिया, रिमूव कर दिया, यहाँ पे ब्लैंक वैल्यू हो गई, तो नीचे मैसेज लिख के आ जाएगा कि प्लीज़ इंटर योर नेम, ठीक है, या नेम फील्ड रिक्वायर्ड या फिर something not a valid information, इस तरीके से कुछ एक इन्फॉर्मेशन आ जाता है। आपने देखा होगा कई साइटों पे। अगर वो चीज़ नीचे कराना है तो उसके लिए हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे जो इनपुट फील्ड है इसके नीचे, इस डीव के नीचे हम क्या कर सकते हैं, यहाँ पे एक स्पैन लेते हैं, ठीक है। स्पैन के अंदर हम लिख देते हैं प्लीज इंटर योर नेम, ठीक है, और या फिर नेम फील्ड रिक्वायर्ड समथिंग, इस तरीके से कुछ भी आप जो अभी मैंने फ़िलहाल के लिए ये लिखता हूँ, सेव करते हैं और इसको मैं क्लास देता हूँ कुछ, मतलब यहाँ पे लिखता हूँ एरर, एरर नाम का मैंने कोई क्लास दे दिया, मान लो कि क्लास है, और एरर पे हमने कुछ सी एस एस अप्लाई कर दिया। अभी मैं यहाँ से जाता हूँ और यहाँ पे मान लीजिए मैंने एरर क्लास बनाया डॉट, और एरर क्लास पे मैंने मान लीजिए दे दिया कलर, कलर इसका रेड हो जाए, ठीक है, अगर एरर है तो। सेव किया तो अभी आप पेज पे जाओगे तो सिंपली आपको क्या है, रेड दिखेगा। लेकिन ये हमें बाय डिफ़ॉल्ट नहीं दिखाना है। दिखाना कब है, जब हम इस पर कर्सर ले जाते हैं और फिर हटाते हैं, और जब ये रेड हो रहा है तो ये इन्फॉर्मेशन हो, अदरवाइज ना हो। तो अब चलते हैं एडिटर पे, यहाँ पे आए, यहाँ पे आपको सबसे पहले काम क्या करना है, यहाँ पे एक लोकल वेरिएबल, इस फील्ड को एक लोकल वेरिएबल डिफाइन करना होगा, ठीक है। तो हैज लगा के हमने लोकल वेरिएबल, चलो इसका नाम हमने दे दिया योर नेम, सेम नेम दे देते हैं योर नेम, ठीक है, लोकल वेरिएबल, और इस लोकल वेरिएबल के अंदर असाइन करना होगा एन जी मॉडल को, एम ओ डी ई एल। आप यहाँ देख रहे हो, यहाँ भी हमने एन जी मॉडल लिखा था, बट ये एन जी मॉडल का यूज़ कहाँ पे हो रहा है, इस वेरिएबल के लिए हो रहा है कि बाइंड करने का काम। लेकिन हम इनपुट फील्ड पे चेक कराना चाहते हैं इस, या इसको वैलिडेट करने के लिए ये डाटा डिस्प्ले कराना है, तो उसके लिए यहाँ पे एक फील्ड पे भी एक लोकल वेरिएबल लगाएंगे और उसको असाइन करेंगे एन जी मॉडल को। अब ये एन जी मॉडल क्या करेगा, यहाँ पे इफ़ का कंडीशन लगाएंगे। आपको पता है angular के अंदर मैंने इफ़ एल्स कैसे लगाते हैं वो मैंने बताया, तो उसके लिए इफ़ के लिए हम लगाएंगे स्टार एन जी, इफ़ का आई कैपिटल, एन जी इफ़ का आई कैपिटल और एफ, ठीक है, इक्वल टू। अब यहाँ पे दो कंडीशन लगानी है। पहला क्या होना चाहिए, फील्ड हमारा अगर नॉर्मल हम देख रहे हैं तो पहला इस केस में क्या हो, इनवैलिड होना चाहिए, दूसरा टच होना चाहिए, अभी अनटच है तो अनटच में नहीं दिखे, जब टच भी हो जाए और इनवैलिड भी रहे तो ये इंफॉर्मेशन दिखनी चाहिए। तो अब यहाँ पे लगाएंगे, सबसे पहले लगाने के लिए आपको लोकल वेरिएबल की हेल्प लेनी पड़ेगी, क्योंकि लोकल वेरिएबल से ही आप गेट करोगे क्लास का नाम। तो लोकल वेरिएबल हमने डिफाइन किया है योर नेम, योर नेम, ठीक है, डॉट इनवैलिड, ये करोगे। फिर पहला, दूसरा condition your name dot touch, touched, ठीक है, ये दोनों कंडीशन मैच करेगा तभी हमारा ये वाला अब डाटा दिखेगा। पेज पे गए, रिफ्रेश किया, अब देखो यहाँ से रिमूव हो गया। यहाँ पे अब वो बाय डिफ़ॉल्ट आपको नहीं दिख रहा है। अगर आप इनपुट फील्ड पे जाओगे तो यहाँ पे है, यहाँ देखिए बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे देख रहे हो स्पेन हमने लगाया था, बट यहाँ से इस, ये इन्फॉर्मेशन आ रही है, सभी फील्ड पे आपको नहीं दिखेगा, इन फील्डों पे नहीं दिखेगा क्योंकि अभी हमने नहीं लगाया है, यहाँ पे लगाया है इसलिए दिख रहा है। अब इस पे जैसे ही हम रखते हैं अपना माउस, ठीक है, और हमने यहाँ से जैसे ही हटा लिया कर्सर, तो ये देखिए अपने आप इस पेन वाला यहाँ ऐड हो गया और यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन दिख रही है, प्लीज़ इंटर योर नेम। इसी तरीके से अगर हमें ईमेल पे लगाना है तो सिंपली हम क्या करेंगे, इसको कॉपी कर लेते हैं इस इंफॉर्मेशन को, और इसके नीचे ईमेल के बाद भी हमने सिंपली इस तरह लगाना है, ठीक है। अब यहाँ पे वेरिएबल डिफाइन करना है लोकल, तो हमने लगाया हैज़ ईमेल और इसमें असाइन कर दिया फिर से एन जी मॉडल, ठीक है। अब यहाँ पे लोकल वेरिएबल इसका ईमेल है, तो यहाँ पे योर नेम की जगह ईमेल हो जाएगा, योर नेम की जगह ईमेल हो जाएगा, ठीक है। और please enter your email information change, same नीचे इसके लिए भी पेस्ट करते हैं, सेव। अब इसका एक लोकल मोबाइल है तो इसका वेरिएबल बनाते हैं मोबाइल, और इस वेरिएबल के अंदर लिखते हैं एन जी मॉडल, और जो कि यहाँ पे हमने मोबाइल लिखा है तो कॉपी करेंगे और इसको मोबाइल यहाँ पे लिखेंगे, पेस्ट पेस्ट, तो इंटर योर मोबाइल, तो अब ये सभी जगह हमने अपडेट कर दिया सारे फील्ड पे, ठीक है। तो अब यहाँ पे जाएंगे, रिफ्रेश करेंगे तो अब सभी फील्ड पे आएगा। इन पे गए, हटाया, ये देखिए हटाया, गए, हटाया, कुछ भी टाइप नहीं किया, तीनों में आ गया। अगर हम मान लीजिए इस पर टाइप कर लेते हैं कुछ भी, ग्रीन हो गया, रिमूव हो गया। यहाँ पे भी कुछ टाइप कर दिया, ग्रीन हो गया, रिमूव हो गया। इस पर भी हमने टाइप किया, रिमूव हो गया। ये तो नॉर्मल। इस पर आप जो बाय डिफ़ॉल्ट हमारा इनपुट जो हमारा इनपुट फील्ड होता है उसके जो एट्रीब्यूट्स होते हैं कि मिनिमम लेंथ इतनी होनी चाहिए, मैक्सिमम लेंथ, यानी कि अगर मैं यहाँ पे लगाऊं कि मिनिमम मोबाइल नंबर है तो मिन लेंथ, ठीक है, मिनिमम लेंथ कितनी होनी चाहिए इसके अंदर, मान लीजिए मिनिमम एट होनी चाहिए और मैक्स लेंथ होनी चाहिए ट्वेल्व, ज़्यादा से ज़्यादा ट्वेल्व नंबर, मिनिमम एट होनी चाहिए। मिनिमम टेन करते हैं, मोबाइल नंबर हम टेन भी रखते हैं और लोग ट्वेल्व भी करते हैं, ठीक है, मिनिमम तो टेन होना चाहिए। इस कंडीशन में अब सेव करते हैं, पेज पे गए, रिफ्रेश किया, अब यहाँ पे गए, हटाया, आ गया। मान लीजिए नाइन किया तो भी आपको ये दिखेगा। मान लीजिए एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, नौ दस हो गया, दस हो गया आई थिंक, नौ नहीं दो, हाँ टेन हो गया, तो अपने आप ये हट गया। टेन से फिर से नाइन में करेंगे तो आपको एरर आ जाएगा। तब मिनिमम जब तक नाइन टेन हो तब तो ठीक है, इलेवन ट्वेल्व, ट्वेल्व के बाद तो आपको एक्स्ट्रा एंट्री करने ही नहीं देगा, ठीक है। तो इस तरीके से वैलिडेट करते हैं। उसी तरीके से ईमेल का भी वैलिडेट करते हैं, उसी तरीके से आप इसका भी लगा सकते हो, नेम का भी, कि मिनिमम अगर आपको कि मिनिमम पाँच तो वर्ड होने ही चाहिए, तो आप वहाँ पे इनपुट फील्ड पे इस तरीके से लगा सकते हो। तो ये हमारा एक तरीके से वैलिडेट करने का तरीका होता है आपका टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म के अंदर। तो यहाँ पे आपको समझ में आ गया होगा कि angular के अंदर अगर हमें वैलिडेट लगाना है या वैलिडेट करना है, क्लास ऐड करना है, फील्ड पे कुछ इफेक्ट दिखाना है किसी भी कंडीशन में, जैसे टच कंडीशन में, dirty कंडीशन में, जैसे हमने यहाँ पे कुछ टाइप कर दिया तो ये dirty कंडीशन हो गया, यहाँ पे dirty हो गया होगा, आप देखोगे dirty हो गया। तो यहाँ पे अगर कुछ क्लास लगानी है, मतलब सी एस एस प्रॉपर्टी लगानी है तो वो लगा सकते हो। और यहाँ पे भी यहाँ तक कि इस बटन पे भी लगा सकते हो कि अगर कुछ नहीं है यहाँ पे इनपुट, तो यहाँ पे आप क्या बटन आपका डिसेबल रहे, तो उसके लिए आप क्या कर सकते हो, डिसेबल के लिए फिर आपको किस पे लगाना होगा, आपको वेरिएबल, लोकल वेरिएबल कौन सा लेना होगा, फॉर्म का जो लोकल वेरिएबल हमने डिफाइन किया है ये, तो यहाँ पे हम चेक करेंगे, यहाँ पे डिसेबल्ड इस तरीके से लिखते हैं, dis A B L E D, disabled किस कंडीशन में, लोकल वेरिएबल डॉट इनवैलिड, अगर इनवैलिड है कॉन्टैक्ट फॉर्म यानी कि फॉर्म की वैल्यू, तो आपका ये इन मतलब डिसेबल्ड रहे। पेज पे गए, रिफ्रेश किया तो ये देखिए डिसेबल्ड हो गया इन सबमिट बटन, यहाँ पे कुछ भी नहीं टाइप किया, डिसेबल्ड है, डिसेबल्ड है, अभी भी डिसेबल्ड है, ठीक है। मान लीजिए यहाँ पे कुछ टाइप भी कर देते हैं तब भी डिसेबल्ड है, क्योंकि बाकी आपका अभी इनवैलिड है। यहाँ पे भी टाइप कर दिया, ठीक है, लेकिन ये अभी इनवैलिड है। यहाँ पे जैसे ही दस बार हम इन वैल्यू इंसर्ट कर देंगे ये देखिएगा जैसे ही ग्रीन हो गया, ग्रीन होते हैं आपका ये सबमिट बटन वैलिड हो गया और ये डिसेबल्ड से इनेबल्ड हो गया। तो इस तरीके के वैलिडेशन हम किसी भी फॉर्म पे लगा सकते हैं, टेम्पलेट ड्रिवन फॉर्म जो भी बनाएंगे उसके ऊपर। तो यहाँ आपको हमने जो भी वैलिडेशन लगा सकते थे, कैसे लगाते हैं, क्या-क्या state change होता है, जो कि मैंने आपको यहाँ पे बताया था कि कब लगाते हैं, बेस्ड ऑन state change. तो state कैसे चेंज होता है ये भी मैंने दिखा दिया। यहाँ पे state change हो रहा है यानी कि क्लास चेंज हो रही है इसकी, तो उसके बिहाफ पे ही हम वैलिडेट करते हैं। तो ये वीडियो अगर समझ में आ गया आपको, यहाँ तक क्लियर हो गया, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें दोस्तों के साथ, और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें। और जो प्रीवियस वीडियो जिन्होंने नहीं देखा है टेम्पलेट ड्रिवन का, तो वो पहले देख लें ताकि ये वीडियो आपको समझने में आसानी होगी। आज के लिए रोकते हैं, नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक बात करेंगे। तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, अपना ख्याल रखें।